आज के वीडियो में मेरा इंट्रोडक्शन देने के पहले दोस्तों मैं दिखाता हूँ कि मेरे desktop पे है लीव डेटा करके एक इस तरह से सॉफ्टवेयर आइकॉन। चलिए मैं इसे डबल क्लिक कर देता हूँ। जैसे मैं डबल क्लिक कर रहा हूँ तो एक Excel की फाइल खुल रही है। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है Excel की फाइल ओपन हो गई है। तो आप अभी सोच रहे होंगे कि यार एक Excel की फाइल को हम इस तरह से आइकॉन कैसे असाइन कर सकते हैं, जैसे मेरे desktop पे आपको दिखाई दे रहा है। अगर आप ये छोटी सी ट्रिक जानने में इंटरेस्टेड हो तो ये छोटा सा वीडियो आपको देखना पड़ेगा। जी हाँ, एक छोटी सी ट्रिक है जो आपके साथ मैं अभी शेयर कर रहा हूँ। शायद बहुत सारे लोगों को पता भी होगी, लेकिन जिनको पता नहीं शायद उनके लिए ये वीडियो इंपॉर्टेंट रह सकता है। तो वीडियो पूरा देखिएगा।
तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। मैं सतीश learn more चैनल में आप सबका स्वागत करता हूँ। Let's begin. वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे।
हाँ जी दोस्तों, जैसे मैंने आपको बताया इंट्रोडक्शन में कि लीव डेटा करके ये जो एप्लीकेशन दिखाई दे रहा है और इस पे डबल क्लिक करने के बाद मेरी Excel फाइल ओपन हो रही है, जैसे कि आपको मैंने इंट्रो पार्ट में दिखाया। अब आप देख सकते हैं Excel फाइल यहाँ पे ओपन हो रही है। तो आप ऐसा ही करना चाहते हैं, आपकी किसी भी Excel फाइल को इस तरह का आइकॉन असाइन करना चाहते हैं जो एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम की तरह लग रहा है, तो नॉर्मली कैसे करना है चलिए मैं दिखाता हूँ। सबसे पहले क्या करना है, जो भी Excel फाइल रहेगी, सपोज मैं यहाँ पे एक Excel फाइल नहीं बनाता हूँ आपको दिखाने के लिए, मैं यहाँ पे एक ब्लैंक Excel फाइल ओपन करता हूँ, ब्लैंक वर्कबुक। ओके, इसमें मैंने कुछ नहीं लिखा है। मैं चाहता हूँ कि इस फाइल को मैं सेव करूँ सबसे पहले, और सेव करने के बाद इसका आइकॉन में बदल दूँ जैसे नॉर्मली आइकॉन होता है। तो अगर मैं इसे सेव करता हूँ, कंट्रोल एस बटन प्रेस करता हूँ, यहाँ पे मैं इस फाइल को desktop पे सेव कर देता हूँ दोस्तों। तो सेव करते समय यहाँ पे desktop पर चूज़ कर रहा हूँ। उसके बाद इस फाइल को मैं नाम दे रहा हूँ आई एम पी डेटा करके, आप कुछ भी दे सकते हैं, मैं कैपिटल में लिख देता हूँ इसे। चलिए ये नाम मैंने यहाँ पे असाइन कर दिया। अब इसे सेव करना है मुझे सिंपली और इसे क्लोज कर देता हूँ। आप देख सकते हैं अब ये आई एम पी डेटा करके एक फाइल यहाँ पे आ चुकी है, जैसे लीव डेटा है वैसे, लेकिन इसका आइकॉन ये Excel फाइल का आइकॉन है। नॉर्मली हर एक कंप्यूटर में तो ऐसे ही होगा, अगर आप Excel फाइल सेव करोगे तो उसको इस तरह से ये आइकॉन दिखाई देगा। तो आप इसे राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज़ में जाकर आइकॉन चेंज करने की अगर कोशिश करोगे तो चेंज आइकॉन करके ऑप्शन आपको कहीं पे नहीं मिलेगा। तो करना क्या है उसके लिए दोस्तों, तो मैंने क्या किया, इस फाइल को मैंने इस फोल्डर में रख दिया। सपोज यहाँ पे मैं मूव करके Excel files इस फोल्डर में रखता हूँ। अगर आप desktop पे रखेंगे तो भी चलेगा, लेकिन मैंने Excel files इस फोल्डर में रखा है ताकि डबल फाइल desktop पे ना हो। आई एम पी डेटा करके मुझे दो फाइल मिलेगी, एक Excel आइकॉन वाली और एक मैंने बनाया हुआ आइकॉन वाली। इसलिए मैंने Excel files इस फोल्डर में उसे ड्रैग एंड ड्रॉप कर दिया। अब Excel फाइल नाम का एक फोल्डर ओपन करता हूँ। यहाँ पे ये फाइल आपको दिखाई दे रही है। अब इस फाइल के ऊपर मैं राइट क्लिक करूँगा, ध्यान दीजिए राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे सिंपली आपको जाना है सेंड टू, और सेंड टू के अंदर desktop क्रिएट शॉर्टकट। जी हाँ दोस्तों, इतना ही करना है बस। Desktop क्रिएट शॉर्टकट ये जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है इस पर क्लिक कीजिए।
जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं, चलिए मैं इसे फोल्डर को अभी क्लोज कर देता हूँ।
वीडियो तो आगे चलते रहेगा दोस्तों, लेकिन अब तक का वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक बटन पे क्लिक कीजिए, जल्दी से क्लिक कीजिए।
तो अभी आप देख सकते हैं desktop पे I M P data dash shortcut करके एक फाइल आ चुकी है। मैं इसके ऊपर राइट क्लिक करता हूँ। राइट क्लिक करने के बाद इस फाइल को सबसे पहले मैं रिनेम कर लूँगा। इसका नाम मैं इस तरह से रखूँगा, ये शॉर्टकट मैं हटा दूंगा और बस I am P data करके रखूँगा, साइड में क्लिक कर दूंगा, ये नाम चेंज हो चुका है। अब इसका आइकॉन सेट करने के लिए मैं इसके ऊपर राइट क्लिक करूँगा। राइट क्लिक करने के बाद प्रॉपर्टीज़ में जाना है। प्रॉपर्टीज़ के अंदर आपको शॉर्टकट ऑप्शन दिखाई दे रहा है। शॉर्टकट में क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे चेंज आइकॉन दिखाई दे रहा है, क्लिक कीजिए। चेंज आइकॉन के बाद आपके पास ढेर सारे आइकॉन आने वाले हैं। आपको मैं दिखाता हूँ, बहुत सारे आइकॉन हैं। आप जो भी इंटरेस्टिंग आइकॉन आपको लगता है इसमें से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं स्क्रॉल करके आपको दिखा रहा हूँ, काफ़ी सारे आइकॉन्स है और इसमें से एक आइकॉन पिक करके आप अपनी फाइल के लिए रख सकते हैं। जैसे मैंने ये ले लिया, क्लिक किया इसके ऊपर और ओके किया, अप्लाई किया, ओके किया। अब आपको ये दिखाई दे रहा है ये Excel फाइल नहीं है, लेकिन है तो Excel फाइल का शॉर्टकट। ओपन करके देखते हैं। ओपन करते हैं तो दरअसल इसमें Excel फाइल ही ओपन होने वाली, क्योंकि ये Excel फाइल का ये शॉर्टकट है दोस्तों। तो किसी भी फाइल का आप शॉर्टकट तैयार करके इस तरह से उसका आइकॉन बदल सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, एक छोटी सी ट्रिक मैंने आपके साथ शेयर की। मुझे लगा कि यार ये कुछ नया कर सकते हैं आपके office के अंदर। जितनी भी रिसेंट Excel फाइल आप एक्सेस करते हो डेली, उन सभी फाइल्स को आप इस तरह से रख के ज़रा थोड़ा सा इंप्रेशन बढ़ा सकते हो आपके office के अंदर, बॉस के सामने, आपके कलीग्स के सामने। करके देखिए ये एक छोटी सी ट्रिक। उम्मीद है आपको ये पसंद आई होगी। पसंद आई तो वीडियो लाइक करना मत भूलिए दोस्तों। लाइक तो किया होगा आपने अब तक। लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मैं मिलूंगा कुछ और Excel की टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ। तब तक चैनल के ऊपर बहुत सारे Excel के Videos है, लगभग 500 plus computer tips, Excel, Tally tips, ऐसे बहुत सारे Videos मैंने अपलोड किए। उम्मीद है आप सब देखेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर। तब तक लेके कहूँगा दोस्तों, हमेशा की तरह सीखते रहो, सिखाते रहो। Bye bye.